दोस्तो आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ बात कैसे करें? बाते तो हम सभी करते हैं, खूब बाते करते हैं, लेकिन बात करने में और चालांकी से बात करने में दोरों में जमीन आसमान का फर्क होता है सिंपल तरीके से बात करके आप टाइम पास तो कर सकते हो पर किसी को इंप्रेस नहीं कर सकते, किसी से अपना काम नहीं निकाल सकते, अच्छी जॉब नहीं हासिल कर सकते और ना ही लोगों के दिलों में अपनी छाप छोड़ सकते हो, बाते तो तीन साल का बच्चा भी कर लेत उस बच्चे की बातों पर लोग हस्तों देते हैं पर उसकी बात को Importance नहीं देती, आपको ऐसे बात करनी आनी चाहिए कि लोग आपकी बाते ध्यान से सुनें, smartly बात करके आप किसी को भी अपना दोस्त बना सकते हो, किसी को भी इंप्रेस कर सकते हो, लडाई झगडा होने प आपकी बातों का बुरा ना मान जाए दोस्तों आज मैं आपको चार तरीके सिखाने वाला हूँ अगर आपने चार तरीके सीख लेना तो आप किसी भी फील में मात नहीं खाओगे हर काम में काम्या होगे पर उससे पहले आप लोग उस रिक्वेस्ट है 80% से ज्यादा लोग हम मतलब की बाते करें वो कहो तो आपने सुनी होगी सेर का सिखार करने के लिए बकरी का लालत सेर को देना ही पड़ता है तभी सिकारी सेर का सिकार गरबाता है बस यही फॉर्मला आपको बात कते टाइम यूज करना है आप जब भी किसी से बात करें तो सामने वाले की मतलब क अगर आप चाहते हो कि लोग आपके आगे पीछे नाचें आपसे हमेशा मिलने की कोशिस करें तो आपको लोगों के मतलब के हिसाब की बात ही करनी चाहिए ताकि लोग आपको भूल कर भी भूलना सकें क्योंकि आज कर लोग अपना टाइम वहीं ज्यादा इस्पेंड करना प मालनी जी एक LIC एजेंट से आपको अपना कोई काम निकलवाना है तो आप डारेक्ट उससे उस काम के लिए कहोगे तो वो भी आपको डारेक्ट ही मना कर देगा पर आप उससे ये कहते हो कि कुछ लोग बोल रहे थे हमें भी LIC पॉलिसी लेनी है कोई एजेंट नजर में हो घंटो बैठा रहेगा और आपसे उन लोगों के बारे में पूछना सुरू कर देगा और आपसे कहेगा उन लोगों को पॉलिसी लेने के लिए जरूर बोलो मेरे भाई इतना सब होने के बाद अब आप कह सकते हो यार मुझे तुम से चोड़ा सा काम था वो बन्दा तुरं जो से वही बात करनी चाहिए जो सामने वाले की मतलब की हो दोस्तों शरू बातो से आप किसी को इंप्रेश नहीं कर सकतें उसके लिए ओपको अपने ऑऊटर लुक और भी ध्यान देना होगा आपको सिर्ट तीन चीजों पर सबसे ज़्यां देना होगा सबसे पहली चीज ह फेस पर एक प्यारी सी मासूम्यत भरी एक smile रखनी चाहिए जब आप किसी से बात कर रहे होते हैं तो आपकी body language किसी का भी ध्यान अपनी और खीचने में बहुत help करती है फेस पर एक प्यारी सी smile रखकर आप किसी भी unknown person से भी बात कर सकते हैं क्योंकि हो सकता है सामने वाला किसी problem में हो उसे किसी बात का tension हो ऐसे में वो आपका मुस्कराता face देखकर अपनी सभी problems बोल सकता है और फिर आप से लंबी बाते कर सकता है तो कोसिस करें हमेसा face पर smile रखें और happy रहें दूसरी चीज है लोगों से बात करते time eye contact बनाए रखें कुछ लोग बात करते समय उपर नीचे दाए बाएं देखते हैं सामने वाले से नजरे चुराते हैं मानो कहीं दांका डाल कराए हो ऐसे में सामने वाले को लगता है आप उसकी बातों में इंटरेस्ट नहीं दिखा रहे हो तो ऐसा नहीं होना चाहिए आप जब भी किसी से बात करें तो उसकी आँखों में जरूर देखें आई-contact बनाए रखें ऐसा करने से सामने वाले को लगेगा कि आप उसकी बातों में ध्यान दे रहे हो आप उसकी बाते ध्यान से सुन रहे हो और वो आपको इबातों में इंट्रेस्ट दिखाएगा इसरी चीज है confidence से बात करें बिना confidence कि आप लोगों से अच्छे से बात नह होगी पर धीरे धीरे आप master हो जाओगे किसी को भी सीसे में आसारी से उतार लोगे आप ऐसा सोचो हिमत की आप किसी से अच्छे से बात नहीं कर सकते जिस दिन आपकी ये सोच बदली उस दिन आप चलाकी से बात करना सीख जाओगे नमबर तीन है दूसरों को जादा बात करने का मौका दो अगर आप चाहते हो कि लोग आपसे बार बार बात करना चाहें आपको पसंद करें आपका नाम लिए बिना उनकी बात पूरी ही ना हो तो सामने वाले को जादा बात करने का मौका दो बोलो कम सुनो जादा अपने द में हां मिलाओ, ऐसा करने से वो आपको कभी नहीं भूलेगा, उसे आपसे मिलने में अच्छा लगेगा, हम गलती यह करते हैं, जब भी हम किसी से बात करते हैं, तो हम अपनी ही रेलगारी चलाये रखते हैं, सामने वाले को इंपोर्टन्स देना भूल जाते हैं, तो ऐसा नह ही होना चाहिए, और दूसरी चीज है, आपको कभी भी किसी की बात को बीच में नहीं काटनी चाहिए, ऐसा करने से सामने वाले को खराब लगता है, आपको हमेशा दूसरों को पहले बोलने का मौका देना होगा, तभी लोग आपसे बात करना पसंद करेंगे, अगर आप कि अपिक्स होंगे, और आप घंटो बाते कर सकते हो, ऐसे में कोई बोर भी नहीं होगा, पर बात करते हैं हम सबसे बड़ी गलती ये करते हैं, हम सामने वाले का इंटर्व्यू लेने लगते हैं, उस पर सवालों की बारिस कर देते हैं, यहां तक तो कभी कभी चल भी जाता है पर जब सामने वाला हम से कुछ पूंचता है, तो हम उसके सवालों का जबाब नहीं देते, ऐसा करके हम उससे ज़्यादा दे तक बात नहीं कर सकते, वो इंसान जल्दी से जल्दी आपसे पीछा चुडाने के बारे में सोचने लगता है, और कोई बहाना बना कर वहां से न से बात कर सकते हो, दोस्तों उम्मीद है आपको कुछ नया सीखने को जरूर मिला होगा, वीडियो को लाइक करो, नीचे कॉमेंट में बताएं आपको वीडियो कैसी लगी, और ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, मिलते हैं नेक्स वीडियों में तब के लिए बाए, टेक केर